Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे beetroot tikki, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। अब घर में आपके पास सिर्फ चुकंदर हो, beetroot हो, तो आप इस tikki को कभी भी बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। घर में कभी गेस्ट आ जाए, हल्की फुल्की भूख हो या फिर डिनर का टाइम और हमें कुछ समझ में नहीं आता, कई बार होता है ना, तो आप इस tikki को बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। बच्चे भी इस tikki को बहुत मज़े लेकर खाएंगे। तो चलिए देखते हैं इस beetroot tikki को कैसे बनाते हैं।
beetroot या फिर चुकंदर की tikki बनाने के लिए यहाँ पर मैंने चार मीडियम साइज़ के चुकंदर को ऊपर से अच्छे से छील लिया है और फिर हम इसे क्या करेंगे, एक ग्रेटर की हेल्प से अच्छे से कद्दूकस करके ले लेंगे। तो हम इस तरीके से सारे चुकंदर को कद्दूकस करके ले लिया है और आप देख सकते हैं कि इसमें जो है वाटर कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ही ज़्यादा इसमें अमाउंट में इसमें मॉइस्चर होता है। तो हम क्या करेंगे, इसे अच्छे से हाथों की हेल्प से स्क्वीज़ करके ले लेंगे और इसका जितना भी ये सारा पानी है, मॉइस्चर है, उसे हमें इससे अलग करना है। नहीं तो क्या होगा ना कि tikki का जो मिश्रण है वो बहुत ही ज़्यादा स्टिकी रहेगा और tikki जो है एकदम परफेक्ट नहीं बनेगी। तो इस तरीके से सारे चुकंदर में से मैंने पानी को निकाल लिया है और इस पानी को हमें बिल्कुल भी नहीं फेंकना है। आप इसे बिल्कुल थोड़ा सा इसमें हमने गुड़ डाला है और थोड़ा सा चाट मसाला डाल के इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इस चुकंदर के जूस को आप इंजॉय कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि अब यहाँ पर चुकंदर कितना ड्राई हो गया है। फिर इसके बाद यहाँ पर एक पैन में मैंने लिया है तेल और तेल गर्म होते ही हम इसमें डाल देते हैं ज़ीरा। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, चुकंदर को हल्के से ड्राई रोस्ट करके ले लेना है, जिससे क्या होगा, थोड़ा सा भी अगर एक्स्ट्रा मॉइस्चर रहेगा तो चुकंदर जो है अच्छे से ड्राई हो जाएंगे। फिर यहाँ पर मैंने दो हरी मिर्च और एक इंच अदरक को बस खलबट्टे में कूट कर इस तरीके से लिया है, जिससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो आप चाहें तो यहाँ पर पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं, बट इस तरीके से फ्रेश यूज़ करेंगे तो टेस्ट अच्छा आएगा। फिर थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालकर इसे अच्छे से रोस्ट कर लेना है। इसके साथ ही हम इसमें डाल देते हैं ग्रेट किया हुआ चुकंदर और इसे हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से ड्राई रोस्ट करके लेना है, जब तक कि थोड़ा सा मतलब ये ड्राई ना लगने लगे। तो बस पाँच से सात मिनट लगेगा और इसे कंटिन्यूस इस तरीके से चलाएंगे तो ये देखिए कुछ इस तरीके का हो जाएगा। तो एकदम अच्छे से ड्राई हो गया है। अब लास्ट में हम इसमें डाल देते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और इसे अच्छे से मिक्स करके ठंडा होने देंगे। उसके बाद ही हम इसकी tikki बनाएंगे। इसके बाद यहाँ पर मैंने लिए हैं दो उबले आलू, जिसे मैं अच्छे से कद्दूकस करके एक बड़े से बोल में हमें ले लेना है। तो इस तरीके से सारे आलू को हमें कद्दूकस कर लेना है। आप चाहें तो इसे मैश भी कर सकते हैं, पर ध्यान रहे कि इसमें आलू की जो है गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। तो इस तरीके से सारे आलू को मैंने कद्दूकस करके ले लिया है और अब हम इसमें ऐड करेंगे कद्दूकस किया हुआ अपना चुकंदर, जिसे हमने ड्राई रोस्ट करके रखा था ना, वही चुकंदर को हमें इसमें लेना है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ लाल मिर्च, एक चम्मच लाल मिर्च लेंगे, ज़्यादा हमें बिल्कुल नहीं यूज़ करने क्योंकि चुकंदर जो है वैसे ही रेड कलर का होता है। फिर यहाँ पर हमने लिया एक चम्मच अमचूर का पाउडर। इसके बाद यहाँ मैंने नॉर्मल मूंगफली को अच्छे से रोस्ट करके और इसे इस तरीके से खलबट्टे में कूट के लिया है। दो टेबल स्पून लेंगे, इससे जो है क्रंचीनेस आएगी tikki में, तो आपका जो tikki है वो बहुत ही टेस्ट में अच्छा लगेगा। इसके बाद यहाँ पर मैं ले रही हूँ चने की दाल का आटा। तो जो रोस्टेड वाली जो बैंगल ग्राम होती है, जो चने की दाल होती है, जिसे हम दा, दालिया भी बोलते हैं, तो उसका मैंने नॉर्मल मिक्सर में चला के इस तरीके से पाउडर बना लिया है। और अगर आपके पास ये नहीं है तो आप नॉर्मल बेसन को ड्राई रोस्ट करके भी यूज़ कर सकते हैं। फिर इसे और क्रिस्पी बनाने के लिए मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ एक चम्मच कॉर्नफ्लोर, और इसमें हम डाल देते हैं बिल्कुल थोड़ा सा नमक, क्योंकि नमक की क्वांटिटी हमने पहले भी यूज़ करी थी, तो नमक जो है ध्यान से डालना है। फिर इसमें हम बारीक कटा हरा धनिया डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक बढ़िया से इसका एक डो तैयार करेंगे। तो बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और एक इसका बढ़िया सा डो तैयार हो जाएगा। तो ध्यान रखें पानी वगैरह का यूज़ नहीं किया है, इस तरीके से डो के फॉर्म में तैयार हो जाएगा। तो अगर आपको लगता है कि ज़्यादा स्टिकी है, क्योंकि कई बार क्या होता है आलू में भी जो है काफ़ी ज़्यादा चिपचिपापन होता है, तो आप यहाँ पर जो है कॉर्नफ्लोर या फिर बेसन का जो पाउडर है उसकी क्वांटिटी आप थोड़ी सी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सारे जो चीज़ें अच्छे से एकदम आपस में बाइंड हो गई है और कुछ इस तरीके से जो है tikki का जो है मिश्रण एक डो के शेप में आ गया है। तो अब हम इसे tikki बनाएंगे, बट उसके पहले हमें अच्छे से हाथ वॉश करके ले लेना है, तभी जो है tikki एकदम परफेक्ट बनेगी। तो बस इस तरीके से हम एक चम्मच से पोर्शन ले लेंगे, जो भी साइज़ आपको पसंद है उतना पोर्शन लेके, और बस हाथों में इस तरीके से चिकना करते हुए हमें इसे tikki का शेप देना है। और tikki जब बन जाए तब उसके बाद इसे एक प्लेट पे या फिर किसी भी प्लेन सरफेस पे इस तरीके से हम इसे रोल करेंगे तो tikki जो है एकदम परफेक्ट शेप में आ जाएगी। तो आप देख सकते हैं कि tikki बनाते टाइम ये बिल्कुल भी हाथों में चिपचिप मतलब चिपक नहीं रहा है, बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है, because जो है हमने इसमें जो है बाइंडिंग के लिए जो चीज़ें यूज़ करी है और जो हमने कद्दूकस करने के बाद इसे वो स्क्वीज़ किया था और फिर हमने इसे ड्राई रोस्ट किया था, तो इसका जितना भी मॉइस्चर था वो बिल्कुल ख़त्म हो गया है। तो अगर आपको थोड़ा सा भी लगता है कि ये चिपचिपा है तो आप इसमें जो बाइंडिंग की चीज़ें हैं वो आप इसमें और ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। तो आप मुझे कमेंट में यहाँ बता सकते हैं कि आपको beetroot की tikki कैसी पसंद है, आपने इसे पहले कभी ट्राई किया है, अगर नहीं तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I hope आपको भी ये पसंद आएगी। और अगर आपने इसे पहले ट्राई किया है तो आप मुझे वो भी कमेंट में बता सकते हैं कि आपको ये कैसी लगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने सारी जो है tikki को बना के तैयार कर लिया है और बिल्कुल भी इसका शेप बिगड़ा नहीं है। और अब हम इसे बिल्कुल शैलो फ्राई करते हैं। तो यहाँ पर एक पैन में हम डाल देते हैं तेल। तो आप चाहें तो tikki को जो है ड्राई रोस्ट भी कर सकते हैं, जैसे कि आप तवे पे बस इसे थोड़ा सा ग्रीस करिए और तेल से या फिर घी से भी आप इसे ग्रीस करके और फिर इसे लो फ्लेम पर एकदम अच्छे से कबाब के तरीके से सेक सकते हैं, या फिर आप एयर फ्रायर का यूज़ भी कर सकते हैं। तो जैसे ही तेल गर्म होगा हम इसमें सारे beetroot की tikki को इसमें प्लेस कर देंगे और तेल ध्यान रखिए कि अच्छा गर्म होना चाहिए, उसके बाद ही हम इसमें tikki को ऐड प्लेस करेंगे। तो बस सारे tikki को अच्छे से नीचे से सिकने देंगे। अब यहाँ पर हमें फ्लेम कर देना है लो टू मीडियम। बस लो टू मीडियम फ्लेम पर नीचे से क्रिस्प होने तक हम इसे सेक लेंगे। बिल्कुल दो से तीन मिनट लगेगा और ये अच्छे से सेक के तैयार हो जाती है। तो आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया जो है इसका कलर आया है और जो इसमें पीनट्स हमने यूज़ किए ना, मूंगफली के दाने, उससे इसका टेस्ट जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। माउथ में जब खाने के बाद एक क्रंची सा जो फ्लेवर आता है ना, वो इसमें एकदम चार चाँद लगा देता है। तो बस इस तरीके से हम नीचे से भी इसे अच्छे से सेक लेंगे और बहुत ही आसान है इसे बनाना, बिल्कुल बहुत ही बढ़िया टेस्ट में लगती है। आप इसे कभी भी बनाएं और कभी भी इंजॉय कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि नीचे से भी अच्छे से सिक गया है। तो बस इसी तरीके से हमें इसे गोल्डन क्रिस्प होने तक सेक के ले लेना है। तो ऊपर से एकदम क्रिस्पी रहेगी और अंदर से एकदम सॉफ्ट ये tikki जो है दिखेगी। फिर इसके बाद मैं क्या करूँगी, सारी tikki को एक किचन टाल पे या फिर टिश्यू पेपर पे हम इसे निकाल के ले लेंगे, जिससे कि जितना भी एक्स्ट्रा जो ऑयल है वो पेपर में एब्जॉर्ब हो जाएगा। और बस सारी टिक्कियों को हमें इस तरीके से निकाल के ले लेना है पैन में। और दूसरा बैच भी है जो मैं tikki का, वो भी मैं इसमें अच्छे से सेक करके ले लेती हूँ। तो जब तक हमारा दूसरा बैच सिक रहा है तब तक हम क्या करते हैं, जो हमारी पहले की tikki है उन्हें हम सर्व करते हैं। तो यहाँ पर tikki को मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है और सर्विंग प्लेट में इस तरीके से प्लेस करने के बाद हम इसमें डालेंगे ऊपर से चाट मसाला। तो चाट मसाला ऊपर से थोड़ा-थोड़ा सा स्प्रिंकल कर देंगे और इसे बढ़िया से ग्रीन चटनी या फिर टमाटो केचप के साथ इसे इंजॉय करिए। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, डिलीशियस है और हेल्थ वाइज तो ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी होती है। तो आप कभी भी इस tikki को बनाइए, एंजॉय करिए और अपने एक्सपीरियंस नीचे कमेंट बॉक्स में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं आपसे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।